Hello everyone, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट lead magnet ideas, यानी अलग-अलग तरीके के क्या हमारे पास कुछ आइडियाज हो सकते हैं जिनको यूज करके हम लीड मैग्नेट्स क्रिएट कर सकते हैं। गाइस, जब कभी भी हम लीड्स कैप्चर करना चाहते हैं तो देखो लीड्स कैप्चर करने का तरीका अलग-अलग हो सकता है। हो सकता है हमारी वेबसाइट के ऊपर, हमारे ब्लॉग के ऊपर बहुत अच्छा ऑर्गेनिक ट्रैफिक हो, बहुत सारे लोग आ रहे हों, तो वहां से भी हम लीड कैप्चर कर सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक ट्रैफिक नहीं है तो हम पेड एड रन करते हैं, पेड कैंपेन्स रन करते हैं। हो सकता है हम Facebook Ads रन करें, Facebook का लीड जनरेशन एड रन करें, कैंपेन रन करें, वहां से लीड जनरेट करने की कोशिश करें, लीड्स कलेक्ट करने की कोशिश करें। हो सकता है हम गूगल का जो डिस्प्ले कैंपेन है उसको रन करें और वहां से फिर लीड जनरेट करने की कोशिश करें। तो बड़े अलग-अलग तरीके होते हैं जिनसे कि हम लीड जनरेट करने की कोशिश करते हैं। अब लीड होती क्या है गाइज, हमारे लीड लिए लीड क्या होगी? जैसे कोई हमारा एक प्रॉस्पेक्ट है, अगर हमें उसकी इंफॉर्मेशन मिल जाए, उसका नाम पता चल जाए, उसका फ़ोन नंबर पता चल जाए, उसका ईमेल पता चल जाए, तो बाद में हम उसको नर्चर करके, उससे कांटेक्ट कर सके, फॉलो अप करके, उन सारी चीज़ों करके फिर हम उस जो हमारी वो प्रॉस्पेक्ट है, लीड है, उसको हम पेइंग कस्टमर में या पेइंग क्लाइंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसीलिए हमें लीड की जरूरत पड़ती है। तो मोटे-मोटे तौर पे समझ में आने वाली बात है कि भैया लीड होती क्या है। लीड क्या है कि अगर किसी भी प्रॉस्पेक्ट का जो हमारा फ्यूचर में क्लाइंट बन सकता है, कस्टमर बन सकता है, उसका हमें फ़ोन नंबर मिल जाए, उसकी हमें ईमेल एड्रेस मिल जाए, या अगर उसका एड्रेस की हमें ज़रूरत है, अगर उसका एड्रेस मिल जाए, नाम मिल जाए, तो हमारे लिए बड़ा आसान हो जाएगा उसको, आ, उस प्रॉस्पेक्ट को क्लाइंट में कन्वर्ट करना, राइट। तो अब हम इसके लिए करते क्या है, देखो कोई भी जो बंदा है वो इस तरीके से तो आपको अपनी इंफॉर्मेशन देगा नहीं। भाई मैं ही क्यों आपको अपना नाम, फोन नंबर, एड्रेस या ईमेल एड्रेस मैं क्यों दूंगा? अगर उसके बदले, मतलब इस इंफॉर्मेशन के बदले अगर आप मुझे कोई बड़ी वैल्यूएबल चीज़ दें, जैसे मैं अगर Digital Marketing में काम करता हूँ, आप मुझे कोई Digital Marketing के टिप्स एंड ट्रिक्स दें और उसके बदले मुझसे कहें कि मुझे बस अपना ईमेल एड्रेस दे दो, तो मेरे लिए भाई ये सोचने वाली बात तो है नहीं। मैं नॉर्मली आपको अपना ईमेल एड्रेस दे दूंगा और आप मुझे वो इन्फॉर्मेटिव चीज़ दे देंगे। तो वो जो आप मुझे इन्फॉर्मेटिव चीज़ दे रहे हैं, जो आप मुझे इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, वो अलग-अलग फॉर्म में हो सकती है। हो सकता है आपने वीडियो बना के वो टिप्स मुझे दी हो, हो सकता है वो आपने पीडीएफ बना के दी हो, हो सकता है वो आपने ई बुक बना के दी हो। तो वो जो सारी चीज़ें, वो जो सारे फॉर्मेट्स में आप मुझे वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, वो रिसोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, that is basically lead magnet. अब सवाल उठता है कि भाई ये lead magnet से मैंने बताया ई बुक होती है, पीडीएफ हो सकते हैं, वीडियो के फॉर्म में हो सकते हैं, तो अब ये lead magnet के क्या-क्या आइडियाज हैं, ऐसा क्या lead magnet हम बनाएं कि जिस भी प्रॉस्पेक्ट को वो दिखे वो उस lead magnet के बदले मुझे अपनी इंफॉर्मेशन दे दे। तो lead magnet के बारे में भी सोचना बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया कि भाई lead magnet के आइडियाज भी हमें निकालने पड़ेंगे, lead magnet भी अच्छे से अच्छा होना चाहिए, चाहिए ताकि जो प्रॉस्पेक्ट जैसे ही उसको देखे वो हमें अपनी इंफॉर्मेशन दे दे, और हमारा lead magnet जो सही, जो क्वालिफाइड लीड्स हैं उन्हीं को लेकर आए। मतलब lead magnet इतना एक्यूरेट, इतना प्रिसाइज्ड होना चाहिए कि वो सही ऑडियंस को ही मिले, ठीक है, मतलब सही ऑडियंस को मिले। तो अब बात करते हैं कि lead magnet के आइडियाज क्या-क्या हो सकते हैं, कितने तरीके के लीड मैग्नेट्स हो सकते हैं, किस तरीके से हम सोचते हैं कि हमें लीड मैग्नेट्स में क्या बनाना चाहिए। सो गाइज यहां पर आप देख सकते हैं, जैसे पहली जो लाइन आपको यहां पर दिख रही होगी। Lead magnet depends on the nature of the business. Lead magnet किस टाइप का होगा, किस फॉर्मेट में होगा, किस टाइप का होगा और किस फॉर्मेट में होगा, उसके अंदर कंटेंट क्या होगा, ये डिपेंड करता है कि आप लीड्स किस टाइप के बिजनेस के लिए, किस टाइप की सर्विस के लिए कलेक्ट करना चाह रहे हैं। तो सारी चीजें तो अब एक्सप्लेन नहीं हो सकती एक वीडियो में। सो गाइज मैंने क्या किया, यहां पर जो मैंने एग्जाम्पल लिया है वो बेसिकली रियल एस्टेट मार्केट का है। रियल एस्टेट मार्केट का मैंने यहां पर एग्जाम्पल लिया हुआ है कि किस तरीके से रियल एस्टेट बिजनेस के लिए आप जब लीड जनरेट करना चाहते हैं तो किस तरीके से अलग-अलग जो है आप लीड मैग्नेट्स के बारे में सोच सकते हैं। तो जो पहला एग्जाम्पल है वो ये है real estate market analysis, year wise, month wise, quarter wise, ये कुछ भी हो सकती है। और ये किस फॉर्मेट में हो सकती है, पीडीएफ, ई बुक, वीडियो के फॉर्मेट में हो सकती है। तो भाई अगर कोई बंदा जो मकान खरीदना चाह रहा है या प्लॉट खरीदना चाह रहा है या फ्लैट खरीदना चाह रहा है, तो अगर उसे आप कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन देंगे कि भाई देखो ये मार्केट एनालिसिस है, इस तरीके से हमारे देश में इस तरीके से जो प्रॉपर्टी के दाम है वो ऊपर हो रहे हैं या इस तरीके से नीचे हो रहे हैं, या जो अगर हम देखें पास्ट ईयर का तो पास्ट ईयर का ट्रेंड क्या है, क्या फोरकास्ट हो रही है, तो ये इंफॉर्मेशन उसके लिए वैल्यूबल है। किसके लिए? जो मकान खरीदना चाह रहा है या फ्लैट खरीदना चाह रहा है। तो अगर आप रियल एस्टेट की कंपनी हैं और आप ये चाहते हैं कि आपके पास अच्छी क्वालिफाइड लीड्स आए, उन लोगों की क्वालिफाइड लीड्स का मतलब यहां पर क्या हुआ, यहां पर मतलब ये हुआ कि भाई मुझे उन लोगों की इंफॉर्मेशन चाहिए जो मकान खरीदना चाह रहे हो, प्लॉट खरीदना चाह रहे हो या फ्लैट वगैरह खरीदना चाह रहे हो। तो ये जो अगर आप लीड मैग्नेट बनाते हैं और इस लीड मैग्नेट को आप प्रमोट करते हैं तो इस लीड मैग्नेट के एक्सचेंज में जो प्रोस्पेक्ट है वो आपको अपनी ईमेल एड्रेस, नाम और फोन नंबर दे सकता है। क्यों दे सकता है? क्योंकि ये चीज वैल्यूएबल है उसके लिए। बात समझ में? तो एक देखो आइडिया निकल के आ गया कि किस तरीके से हम लीड मैग्नेट बना सकते हैं। दूसरा देखते हैं, दूसरा है details related to available home loans schemes. अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन-कौन सी बैंक्स हैं, कौन-कौन सी बैंक्स हैं जो होम लोन्स प्रोवाइड कर रही हैं, इंटरेस्ट क्या है, ठीक है, कितने परसेंट का इंटरेस्ट है होम लोन्स के ऊपर, क्या-क्या फैसिलिटीज हैं होम लोन्स के ऊपर, गवर्नमेंट की कौन सी स्कीम चल रही है होम लोन्स के लिए। तो ये अगर आप ये जो डॉक्यूमेंट है अगर आप ये बनाएंगे पीडीएफ के फॉर्म में, छोटी सी बुक के फॉर्म में या वीडियो के फॉर्म में, और इस कंटेंट को देने के लिए आप इसको फ्री में दे रहे हैं, बस सामने से प्रोस्पेक्ट से आप क्या बोल रहे हैं कि मेरे को बस आप अपने नाम और ईमेल एड्रेस दे दो या फोन नंबर दे दो, बाद में आप फिर उनको मार्केट करने के लिए जो है आप उनका नाम और फोन नंबर केवल ले रहे हो, लेकिन ये चीज आप केवल उन, उनको ये पूरी जो चीज है वो फ्री में दे रहे हो, बस उनसे ले क्या रहे हो आप उनका फोन नंबर या ईमेल, जो भी जिस भी चीज से आप करना चाहते हैं फर्दर, जो भी आपके पास, अ, मार्केटिंग करने के जो भी आपके पास अवेलेबल टूल्स हैं, वो आपको पता होगा कि अगर मुझे, अ, जो है ईमेल मार्केटिंग कैंपस रन करने तो ईमेल आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी। अगर आपको लग रहा है कि, अ, जो है लीड्स को, प्रोस्पेक्ट्स को क्लाइंट्स में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास टेलीकॉलर्स की टीम है, तो फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट ये होगा कि लीड में आपके पास फोन नंबर भी हो। तो ये डिपेंड करता है, फिर से ये चीज़ डिपेंड करती है, वेरी करती है बिजनेस टू बिजनेस, ये वेरी करती है कि आपकी टीम किस टाइप की है, वेरी करती है आपके पास अभी अवेलेबल रिसोर्सेज टूल्स क्या है या मार्केटिंग चैनल्स क्या है। तो यहां पर आपने क्या किया, details related to available home loan schemes, इनका आपने एक पीडीएफ बना दिया और इस पीडीएफ को आपने प्रमोट कर दिया Facebook Ads के थ्रू कि भैया जो लोग भी आ, अगर मकान लेने की सोच रहे हैं, घर लेने की सोच रहे हैं, वो क्या कर सकते हैं, वो इस, ये फ्री पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो डेफिनेटली जो लोग मकान खरीदना चाह रहे होंगे वो इसको डाउनलोड करेंगे क्योंकि ये नीड है। अगर उन्हें मकान लेना होगा और होम लोन वो कराना चाहते हैं तो फिर वो क्या करेंगे, अगर उन्हें फ्लैट लेना है, होम लोन कराना चाह रहे हैं, तो फिर वो इस चीज को डाउनलोड करेंगे क्योंकि ये उनके लिए वैल्यूएबल है और इसके एक्सचेंज में उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अपना फोन नंबर या ईमेल देने में। बाद में जो आपकी टेलीकॉलिंग की टीम है या जो भी आपके बैकएंड में मार्केटिंग की टीम है वो सारी फिर बाद में आपकी जो लीड्स हैं उनको क्लाइंट्स में कन्वर्ट कर सकती है। बात समझ में आई? तो ये दो तरीके हमने देखे कि lead magnets, these are basically lead magnets, क्योंकि वो ये क्या कर रहे हैं, ये कैप्चर कर रहे हैं आपके लिए लीड, आपके प्रोस्पेक्ट की इंफॉर्मेशन को कैप्चर कर रहे हैं। तो these are the lead magnets. मैंने क्या बताया आपको कि ये किस इंडस्ट्री के लिए, बेसिकली रियल एस्टेट के लिए। Third is guide to buying a home, ठीक है, एक जो है बेसिक सी गाइड आप बना सकते हैं, वो भी मैंने यहाँ पर बताया कि आप पीडीएफ, ई बुक, वीडियो किसी फॉर्म में भी आप एक गाइड बना सकते हैं, guide to buying a home. और this is basically for the first time buyers, जो पहली बार खरीद रहे हैं मकान उनके लिए गाइड है, किन चीज़ों को उन्हें ध्यान रखना है, किस टाइप से उनको डॉक्यूमेंट्स चेक करने हैं, आ, क्या बैंक की प्रोसेस होती है अगर वो ले, लोन लेना चाह रहे हैं, और भी बहुत सारी जो लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं वो सारी चीज़ें क्या होती हैं, किन चीज़ों को उन्हें ध्यान रखना है, मकान किस तरीके से रेट बढ़ रहे हैं, कब उन्हें खरीदना चाहिए, कब, बहुत सारी बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि भाई आ, अगर कोई एक बंदा है जो आज मकान लेने की सोच रहा है, उसके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, उन्हीं सारे क्वेश्चंस का आपको आंसर बनाना है और उसको पीडीएफ किसी भी फॉर्मेट में आप रख सकते हैं। Even a simple doc will work, right. एक गूगल डॉक के ऊपर भी एक अगर डॉक्यूमेंट बना देते हैं तो वो भी काम करेगा, उसका लिंक आप दे देंगे, वहां से डाउनलोड कर लेगा और उससे पहले आप उसकी लीड ले लेंगे, राइट, उसकी इंफॉर्मेशन ले लेंगे। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ये कुछ ऐसे आइडियाज हैं जो आपको हेल्प कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्लाइंट है जो रियल एस्टेट में है या आप खुद रियल एस्टेट में है तो आप इस टाइप के जो लीड मैग्नेट्स हैं उनको यूज करके बहुत ही अच्छी क्वालिफाइड लीड्स को कैप्चर कर सकते हैं। गाइस इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.